हेलो एवरीवन, दृष्टि के टीचिंग एग्जाम यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम यहाँ सीटेट के सामाजिक विज्ञान विषय के या सामाजिक विज्ञान खंड के अंतर्गत जो भूगोल से विगत वर्षों में प्रश्न पूछे गए हैं उन पर चर्चा कर रहे हैं, यानी केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा सीटेट। सीटेट के पेपर में विगत वर्षों में प्रीवियस ईयर डिस्कशन में कौन से विषय से, ध्यान रखिएगा, जो सामाजिक विज्ञान खंड है, सामाजिक विज्ञान खंड के अंतर्गत जो प्रश्न पत्र दो है किससे जुड़ा हुआ है, कक्षा छह से आठ तक, ठीक है, कक्षा छह से लेकर आठ तक सोशल स्टडीज में, सोशल साइंस में, ज्योग्राफी यानी भूगोल से किस, किस तरीके से प्रश्नों को पूछा गया है, किस तरीके से प्रश्नों को फ्रेम किया गया है, उन प्रश्नों पर हम यहाँ चर्चा करेंगे। यानी बेसिकली प्रीवियस ईयर डिस्कशन शुरू करते हैं, ठीक है। विषय हम सभी को पता है भूगोल। आइए देखते हैं पहला प्रश्न कौन सा था जो विगत वर्षों में पूछा गया था। पहला प्रश्न है, ये पहला प्रश्न यानी ध्यान रखें हमारी स्लाइड का पहला प्रश्न है, ये मत समझिएगा कि सीटेट के पिछले वर्ष, पिछले जो प्रश्न पत्र हुए हैं उनमें पहला प्रश्न, ठीक है। तो हमारी स्लाइड का पहला प्रश्न है, कथन पढ़कर सही विकल्प चुनिए। आपके सामने एक अभिकथन ए दिया हुआ है और दूसरा है इसका कारण आर। आपको यह बताना है कि क्या यह इसका कारण है या नहीं। इनके विकल्प के आधार पर आपके पास चार कूट भी होंगे। देखते हैं, अभिकथन ए है, बुध अपनी कक्षा में एक चक्कर पूरा करने में अट्ठासी दिन लगाता है क्योंकि यह सूर्य के सबसे समीप स्थित है, ठीक है। दूसरा इसका कारण क्या लिखा हुआ है, कारण है सौरमंडल के सभी आठ ग्रह सूर्य के चारों ओर अपने निश्चित दीर्घवृत्ताकार पथ पर चलते हैं और इसे कक्षा कहते हैं, क्लास कहते हैं। आप देखते हैं कि सही विकल्प का चयन करने में आप सही उत्तर बता पाते हैं या नहीं। आपके पास ऑप्शन है ए बी सी डी, क्रमशः ए में है, दोनों ए और आर सत्य है तथा आर ए की सही व्याख्या है। बी ऑप्शन है ए आर दोनों सत्य है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी ऑप्शन है ए सत्य है आर असत्य है और डी ऑप्शन है ए और आर दोनों असत्य हैं। अब आइए चर्चा करते हैं हमारे अभिकथन ए पर। अभिकथन ए क्या कह रहा है कि बुध अपनी कक्षा में एक चक्कर पूरा करने में अट्ठासी दिन लगाता है क्योंकि यह सूर्य के सबसे समीप स्थित है। यदि हम सूर्य की बात करें तो सौरमंडल में हम सभी जानते हैं सूर्य, आठ ग्रह, उनके उपग्रह, खगोल पिंड और वो सभी या क्षुद्र ग्रह, ये सभी चीजें शामिल होती हैं। यदि हम सौरमंडल की बात करते हैं तो मान लीजिए यह सूर्य है, सन है, तो ग्रह इसके चारों ओर क्या कर रहे हैं, परिक्रमा कर रहे हैं अपनी अपनी कक्षा में। अब कितने इसके ग्रह हैं, ध्यान रखिएगा, सूर्य के अलावा आठ ग्रह हैं, ठीक। सूर्य के जो सबसे नजदीक नजदीक ग्रह है, ध्यान रखिए, मान लीजिए यह है सन, तो सूर्य के जो सबसे नजदीक है वह है बुध, फिर उसके बाद है शुक्र, फिर उसके बाद है पृथ्वी, फिर है मंगल, फिर बृहस्पति, फिर शनि, फिर अरुण और फिर वरुण। आठ ग्रह। अब चूंकि बुध पृथ्वी के सबसे नजदीक, यानी बुध के बारे में एक खास बात ध्यान रखिएगा कि बुध सूर्य की परिक्रमा मात्र अट्ठासी दिन में कर लेता है, क्योंकि सूर्य से इसके बीच के जो डिस्टेंस है वह क्या है, कम है। और यह एकमात्र ऐसा ग्रह है जो सबसे कम दिनों में अन्य ग्रहों की तुलना में सूर्य की परिक्रमा पूरी करता है। बुध के बारे में एक और खास बात आपको क्या ध्यान रखना है कि बुध के बुध का अपना कोई वायुमंडल नहीं है। ठीक है, बुध के अलावा बुध के बारे में जो अन्य तथ्यों में आपको ध्यान रखना है वह यह कि यह सूर्य के सबसे समीप ग्रह है। ठीक है, तो यह बात बिल्कुल सही है कि बुध अपनी कक्षा में एक चक्कर पूरा करने में लगभग अट्ठासी दिन लगाता है। बिल्कुल। अब अपनी कक्षा यानी यहाँ पर कक्षा क्या है, तो यह जो कक्षा है, यह जो एक पूरा फेरा है चारों तरफ, जिस कक्षा में रहकर यह सूर्य की परिक्रमा करता है, यही इसकी कक्षा कहलाता है। यानी कक्षा के लिए यदि आप स्पष्ट डेफिनेशन की बात करें तो सौर मंडल के सभी ग्रह आठ, जो हमारे आसपास इसके सूर्य के आसपास आठ ग्रह हैं, ये चारों ओर अपनी निश्चित दीर्घ वृत्ताकार, ध्यान रखिए क्या लिखा है, दीर्घ वृत्ताकार मार्ग पर या पथ पर चलते हैं, और यही दीर्घ वृत्ताकार जो मार्ग है या पथ है, यह उस उस ग्रह की क्या है, उस ग्रह की कक्षा है। ध्यान रखिएगा, उस ग्रह की कक्षा है। तो यहाँ पर कारण बिल्कुल सही है, अभिकथन भी सही है बुध के बारे में। और यदि उनकी कक्षा की बात करें तो सौरमंडल के सभी आठ ग्रह सूर्य के चारों ओर अपने निश्चित दीर्घवृत्ताकार पथ पर चलते हैं और यही उनकी कक्षा कहलाती है। यानी अभिकथन ए और इसका कारण आर दोनों सही है। इस तरीके से इस प्रश्न के सही जवाब की बात करें तो ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही जवाब है। क्या दोनों ए और आर सत्य है तथा आर ए की सही व्याख्या करता है। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, एक और बात ध्यान रखिएगा बुध के बारे में, बुध का अपना कोई उपग्रह नहीं है। जैसे पृथ्वी का अपना उपग्रह है चंद्रमा, है ना, वैसे ही बुध का अपना कोई उपग्रह नहीं है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, असंख्य छोटे पिंडों आ, पिंड असंख्य छोटे पिंड जो सूर्य का चक्कर लगाते हैं तथा मंगल व बृहस्पति ग्रह की कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं, वे कहलाते हैं। देखिए, छोटे छोटे पिंड हैं, यानी बहुत छोटे छोटे पिंड हैं जो सूर्य का चक्कर तो लगाते हैं, यानी वे सूर्य की परिक्रमा तो कर रहे हैं। किसके किसके बीच है? मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच है। ध्यान रखिएगा, मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच ये पाए जाते हैं, इनकी कक्षाओं के बीच है। यानी मान लीजिए यह सन है, बुध है, शुक्र है, पृथ्वी है, मंगल है और उसके बाद बृहस्पति, बृहस्पति और यहाँ पर है मंगल। इनके बीच में बहुत छोटे छोटे पिंड हैं, ध्यान रखिएगा, ये बहुत छोटे छोटे पिंड हैं जो सूर्य का सूर्य की परिक्रमा लगाते हैं, डॉटेड। ये जो छोटे छोटे पिंड हैं जो सूर्य की परिक्रमा लगा रहे हैं, ये छोटे छोटे पिंड कहलाते हैं, ये छोटे छोटे पिंड कहलाते हैं क्षुद्र ग्रह। ध्यान रखिए, क्षुद्र ग्रह। अब ये क्षुद्र ग्रह क्या है, ये भी तो पूछा जा सकता है सवाल कि मंगल और बृहस्पति के बीच ये जो एक पूरी आ, परत है जो सूर्य की परिक्रमा लगा रही है, ये क्या कहलाते हैं? ये कहलाते हैं क्षुद्र ग्रह। और क्षुद्र ग्रह की बात की जाए तो ये क्या है दरअसल, क्षुद्र ग्रह किन्हें कहते हैं? तो ध्यान रखिएगा कि सूर्य के चारों ओर जो ग्रह परिक्रमा लगा रहे हैं, इन ग्रह की, इन ग्रहों में कहीं ना कहीं विस्फोट होता है। अब यह विस्फोट कब हुआ है? बहुत वर्ष पहले हुआ है। तो कई हजार वर्षों पहले या कई सौ वर्षों पहले जब ग्रहों में विस्फोट हुआ था तो उनसे कुछ टुकड़े निकलकर बाहर आ गए थे। ये जो टुकड़े निकलकर बाहर आए हैं, जो सूर्य की परिक्रमा करने लगे हैं एक पूरे एक लेयर के रूप में, ये छोटे छोटे पिंड ही क्या कहलाते हैं? क्षुद्र ग्रह कहलाते हैं। जो किसके किसके बीच है, ध्यान रखें, मंगल और बृहस्पति के बीच है और सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं, ये है क्षुद्र ग्रह। यानी ऑप्शन डी इस प्रश्न का क्या होगा, सही जवाब होगा। और ये प्रश्न पूछा गया है सीटेट वर्ष 2021 के एग्जामिनेशन में। ठीक है, आपको ध्यान रखना है, एक पूरी परत, एक पूरी लेयर पाई जाती है मंगल और बृहस्पति के बीच में क्षुद्र ग्रहों की, जो किसके किसका चक्कर लगा रहे हैं, ये सूर्य का चक्कर लगा रहे हैं, पिंड के रूप में ये पाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपके पास कथन दिए हुए हैं। पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अपने चारों ओर की वायुमंडल को थामे रखता है। दूसरा, वायुमंडल में केवल कुछ ही गैसें पाई जाती हैं। और तीसरा है, जैवमंडल पृथ्वी का एक संकीर्ण क्षेत्र है जहां केवल स्थल और वायु परस्पर मिलते हैं। आपको बताना है उचित विकल्प निम्नलिखित में से कौन से हैं। आपके पास option A B C D है। ए में है केवल एक सही है, बी है केवल दो सही है, सी केवल तीन सही है, डी केवल एक और तीन सही है। यह प्रश्न भी सीटेट 2021 के प्रश्न पत्र में पूछा गया था। अब बात करते हैं हमारे इस प्रश्न के सही जवाब की। देखिए, हम यदि पृथ्वी की बात करते हैं तो हमने एक बार चर्चा की है वायुमंडल के बारे में। मान लीजिए यह पृथ्वी है, तो पृथ्वी के चारों ओर गैसों का जो आवरण है वह वायुमंडल है। ठीक, अब यह जो गैसों का आवरण है, गैसों का आवरण यानी इसमें बहुत सी प्रकार की, ना केवल कुछ, ध्यान रखिएगा, बहुत सी प्रकार की गैसें पाई जाती हैं, जो कुछ स्थायी गैसें होती हैं और कुछ अस्थायी गैसें होती हैं।
स्थायी गैसों में जैसे नाइट्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, ठीक है, ये कुछ गैसें पाई जाती हैं। यदि अस्थायी गैसों की बात करें तो CO2 हो गया, आ, इसके अलावा इसमें जो गैसें परिवर्तनशील हैं आसपास हमारी पृथ्वी में, उसमें आप देख लिख सकते हैं हाइड्रोजन, कुछ ऐसी गैसें हैं जो पाई जाती हैं जो अस्थायी हैं, ठीक है। जलवाष्प भी पाया जाता है, बहुत ओजोन जो गैसें हैं वे भी पाई जाती हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इन सभी प्रकार की गैसों का मिश्रण, आप नाइट्रोजन ले लीजिए, ऑक्सीजन लीजिए, कार्बन डाइऑक्साइड लीजिए, आर्गन है, नियॉन है, बहुत से प्रकार की गैसें पाई जाती हैं और ये सभी गैसें बंधी हुई हैं, यानी पृथ्वी के चारों ओर गैसों का एक आवरण है, एक एनवलप है। और ये एनवलप पृथ्वी के चारों ओर किस तरीके से टिका हुआ है? ये टिका हुआ है पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल की वजह से। यानी पृथ्वी का जो गुरुत्वाकर्षण बल है वह इन परतों पर भी काम करता है और इन परतों पर काम करने की वजह से, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल की वजह से जो वायुमंडल है वह इस तरीके से कहां पर पृथ्वी के ऊपर टिका हुआ है। क्यों? गुरुत्वाकर्षण बल कार्य कर रहा है, इसलिए पृथ्वी के ऊपर क्या है, एक वायुमंडल कार्य करता है। तो ध्यान रखिएगा, पहला कथन है पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अपने चारों ओर के वायुमंडल को थामे रखता है। यह कथन बिल्कुल सही है। ठीक, दूसरा कथन है वायुमंडल में केवल कुछ ही गैसें पाई जाती हैं। यह बात गलत है क्योंकि वायुमंडल में बहुत ही सी प्रकार की गैसें पाई जाती हैं। जो स्थायी गैसें हैं उनका जो आपसी अनुपात है अठहत्तर बीस, अठहत्तर इक्कीस इतना, ये एक स्पेसिफिक अनुपात है जो कि क्या है, पाया जाता है, जो कहीं भी बदलता नहीं है। ठीक है, तीसरा है जैवमंडल पृथ्वी का एक संकीर्ण क्षेत्र है जहां केवल, ध्यान रखें इसमें लिखा है केवल स्थल और वायु परस्पर मिलते हैं, जबकि यह कथन हो जाएगा गलत। दरअसल जैवमंडल पृथ्वी का एक बहुत विस्तृत क्षेत्र है जहां पर स्थल, वायु, स्थल मंडल, वायुमंडल, जैवमंडल, प्राकृतिक चीजें सभी, नदियां, जल, सभी चीजें पाई जाती हैं। यानी यहाँ स्थल भी शामिल है, यहाँ जल भी शामिल है, यहाँ वायु भी शामिल है और सभी प्रकार के प्राकृतिक जीव जंतु जहां भी जीवन संभव है वे सभी आ जाते हैं जैवमंडल के भीतर। भूमि, मृदा, यानी हर एक चीज जैवमंडल के भीतर शामिल हो जाती है। तो यहाँ पर तीसरा कथन भी गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर केवल दो चीजें ही मेंशन है। अब यहाँ पर केवल एक कथन सही है, यानी इस प्रश्न के सही जवाब की बात करें तो ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही जवाब होगा, केवल एक कथन सही। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगले कथन को, अगले प्रश्न को। प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा वायुमंडल की परतों का सही अनुक्रम है जिनसे धरती पर उतरने से पहले रॉकेट गुजरेगा। ध्यान रखें, प्रश्न को सबसे पहले समझना, इसे जानना इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर यह प्रश्न ऐसे होता कि नीचे से यानी पृथ्वी पृथ्वी से ऊपर की ओर जाते हुए क्रम क्या है वायुमंडल की परतों का, तो आप उसे आसानी से बता पाते। अब पूछा जा रहा है कि धरती में, मान लीजिए यह पृथ्वी है, और इसके चारों तरफ वायुमंडल है। अब कोई रॉकेट ऊपर से नीचे की ओर उतर रहा है, अब आपको बताना है इसका क्रम क्या होगा। ठीक, तो हम सभी जानते हैं पृथ्वी में जो सबसे पहली परत है पृथ्वी से और पृथ्वी की धरातल से ऊपर की ओर जाती हुई लगभग 20 से 25 किलोमीटर, वह है क्षोभ मंडल। फिर आप ऊपर की ओर बढ़ेंगे, क्षोभ मंडल से ऊपर 50 किलोमीटर तक की जो परत है वह है समताप मंडल। फिर आप ऊपर बढ़ेंगे और आएगा 80 किलोमीटर तक मध्य मंडल। फिर आप ऊपर की ओर बढ़ेंगे और आएगा बाह्य मंडल। फिर और उससे आप ऊपर की ओर बढ़ेंगे और आएगा, बढ़ेंगे तो मिलेगा हमें बहिर्मंडल। ठीक, अब रॉकेट ऊपर से नीचे की ओर प्रवेश कर रही है, यानी सबसे पहले क्या मिलेगा? बहिर्मंडल, फिर फिर मिलेगा बाह्य मंडल, फिर मिलेगा मध्यमंडल, फिर समताप मंडल और फिर क्षोभ मंडल। आइए देखते हैं, आपके पास ए बी सी डी चार क्रम दिए हुए हैं, जिसमें क्रमशः समताप मंडल, मध्यमंडल, बाह्य मंडल, क्षोभ मंडल, बहिर्मंडल है। फिर क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्यमंडल, बाह्य मंडल और बहिर्मंडल। ऑप्शन सी है बहिर्मंडल, बाह्य मंडल, मध्यमंडल, समताप मंडल और क्षोभ मंडल। ऑप्शन डी ऑप्शन डी में है बाह्य मंडल, बहिर्मंडल, समताप मंडल, मध्यमंडल और क्षोभ मंडल। यह प्रश्न भी CTET दो हजार एग्जाम दो हजार इक्कीस के प्रश्न पत्र में पूछा गया था। अब देखो बात क्या की जा रही है, ऊपर से जैसे ही आएंगे, अगर हम ऊपर से प्रवेश करते हैं नीचे की ओर, तो आपको सबसे पहले समताप मंडल नहीं मिलेगा। सबसे पहले क्या मिल रहा है? बहिर्मंडल। क्षोभ मंडल भी सबसे पहले नहीं मिलेगा, क्योंकि आप तो यदि पृथ्वी से अंदर अंदर की परतों से बाहर की ओर निकलते हैं तो आपको पहले क्षोभ मंडल मिलेगा, यानी यह ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। अब हमारे पास दो ऑप्शन है, बहिर्मंडल, बाह्यमंडल, मध्यमंडल और बाह्यमंडल, बहिर्मंडल, समताप मंडल। देखिए यहां पर आपको कंफ्यूजन हो सकता है, तो ध्यान रखिएगा सबसे पहले बहिर्मंडल है, फिर बाह्यमंडल है और फिर मध्यमंडल है। यदि आप यहाँ पर बहिर्मंडल और बाह्यमंडल में कंफ्यूज भी हो जाएं तो ध्यान रखिएगा समताप मंडल के बाद मध्यमंडल नहीं आएगा ऊपर से नीचे आने में, जबकि जब आप अंदर से ऊपर की ओर जाएंगे तब समताप मंडल पहले पड़ेगा, बाद में मध्यमंडल पड़ेगा। ठीक, तो सबसे पहले पड़ेगा बहिर्मंडल, फिर पड़ेगा बाह्यमंडल, फिर मध्यमंडल, फिर समताप मंडल और फिर सबसे निचली सीमा आएगी क्षोभ मंडल की, यानी ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन डी भी गलत हो जाएगा, क्यों? क्योंकि सबसे पहले तो बहिर्मंडल आएगा, यहाँ फिर बाह्यमंडल आएगा, फिर मध्यमंडल आएगा, ना कि समताप मंडल आएगा। ठीक है, इस तरीके से इस प्रश्न के सही जवाब की बात करें तो ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही जवाब होगा। क्यों? ऊपर से धरती पर उतरने से पहले रॉकेट कैसे क्रमशः बहिर्मंडल, बाह्यमंडल, मध्यमंडल, समताप मंडल और क्षोभ मंडल से होकर गुजरेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। अगला प्रश्न है बहिर्वेधन आग्नेय चट्टान। ध्यान रखिएगा, बहिर्वेधन यानी बाह्य, बाह्य आग्नेय चट्टान।
विषय शुरू करने से पहले निम्नलिखित में से कौन से विषयों को पढ़ाया जाना चाहिए? सबसे इंपॉर्टेंट बात, चट्टानों के बारे में जब भी हम पढ़ें तो चट्टानों को पढ़ने से पहले, आग्नेय चट्टानों को पढ़ने से पहले, काया आग्नेय अवसादी चट्टानों को पढ़ने से पहले, कायांतरित या रूपांतरित चट्टानों को पढ़ने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि हम जानें कि आखिर चट्टानों का निर्माण कैसे होता है, ठीक। और यदि आप आग्नेय चट्टान को पढ़ रहे हैं तो ध्यान रखिएगा कि आग्नेय चट्टान का निर्माण होता है ज्वालामुखी विस्फोट के बाद जो मैग्मा बाहर की ओर निकलता है। मैग्मा आप इसे लावा कहेंगे, क्यों? क्योंकि पृथ्वी की यदि अंदर है पृथ्वी, क्योंकि हम सभी क्या जानते हैं कि जो पृथ्वी की यह सतह है, परत है, तीन हिस्सों में डिवाइड है, क्रस्ट, मेंटल और कोर। यदि आपको इसे डिटेल से पढ़ना है तो ज्योग्राफी कंसेप्ट टॉक नामक एक सीरीज है जो यूट्यूब पर अवेलेबल है, Drishti Teaching Exams पर ही आप उसमें जाकर विजिट करिए और इन सारे कंसेप्ट को आप उसमें डिटेल से पढ़िए, ठीक है। तो यदि हम पृथ्वी की बात करें तो पृथ्वी की परतों में जो मेंटल है, यहाँ से जो द्रव द्रवित लावा है, गर्म गलित लावा, माफ कीजिएगा, गर्म गलित मैग्मा, यह जो गर्म गलित मैग्मा है ये दरार पड़ने की वजह से क्या होता है, यहां से होकर ऊपर की ओर गुजरता है और बहुत तेजी से दबाव पड़ने की वजह से इस तरीके से कुछ पृथ्वी के ऊपर ऐसे यह लावा के रूप में बाहर आ जाता है, ठीक है। यानी पृथ्वी के भीतर जब यह गर्म गलित पदार्थ होता है तो इसे हम मैग्मा कहते हैं, और जैसे ही यह गर्म गलित पदार्थ पृथ्वी से ऊपर सतह पर आता है तो इसे हम क्या कह देते हैं, लावा कह देते हैं। और इसी लावा में ध्यान क्या रखना है आपको कि यही गर्म गलित पदार्थ जो लावा के रूप में ऊपर पृथ्वी की सतह पर आ गया, सबसे पहले जब आप यही गर्म गलित पदार्थ क्या करता है, आग्नेय चट्टानों का निर्माण करता है। तो आपको ध्यान क्या रखना है कि जब भी आप आग्नेय चट्टानों के बारे में पढ़ेंगे, कोई टीचर जब आग्नेय चट्टान के बारे में पढ़ाता है तो सबसे पहले उसे यह पढ़ाना होगा कि यह मैग्मा लावा क्या है और यह जो मैग्मा लावा है वह कहाँ से निकल रहा है। देखिए पृथ्वी की आंतरिक परतों से, यानी आपको पृथ्वी के आंतरिक भागों के बारे में भी पता होना चाहिए। क्यों? क्योंकि मेंटल का यह हिस्सा जहां पर गर्म गलित द्रवित लावा मैग्मा पाया जाता है, यह दुर्बल मंडल कहलाता है और दुर्बल मंडल के ऊपर वाली हिस्स, ऊपर वाला हिस्सा कहलाता है क्या, प्लेट। क्या कहलाती है यह परत? यह कहलाती है प्लेट।
ठीक, अब यहां से ये जो मैग्मा ऊपर की ओर निकलकर बाहर की ओर आ रहा है, लावा बन रहा है, जब यह सूख जाता है तो इससे आग्नेय चट्टान का निर्माण होता है। और वह चट्टान जो ऊपर बाहर निकलकर लावा के सूखने से बनी है, पृथ्वी के ऊपरी परत यानी भूपर्पटी में ऊपर लावा जब सूख जाता है तब जो यह परत बनी है इसे बहिर्, ध्यान रखिएगा, बहिर्भेदन या बाह्य आग्नेय चट्टान कहते हैं, या बहिर्वेधन, ध्यान रखें, बहिर्वेधन आग्नेय चट्टान कहते हैं। और यदि यह मैग्मा पृथ्वी की इन्हीं आंतरिक परतों में दरार में कहीं घुस जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, पृथ्वी की आंतरिक परतों में दरार में कहीं जब यह घुसकर ठंडा हो जाता है और यहाँ पर जिस प्रकार की चट्टान का निर्माण होता है उसे अंतर्वेदन आग्नेय चट्टान कहते हैं। तो बहिर्वेदन आग्नेय चट्टान को पढ़ने से पहले, इस विषय को शुरू करने से पहले हमें पृथ्वी की आंतरिक भाग के बारे में पता होना चाहिए और दूसरा हमें इस लावा और मैग्मा के बारे में पता होना चाहिए। तो ध्यान रखिएगा, यहाँ तलछट अवसाद का कोई लेना देना नहीं है, किसके बारे में, आग्नेय चट्टान के बारे में। बेसाल्ट का भी ज्यादा कोई लेना देना नहीं है। लेकिन ये बात ध्यान रखिएगा, जो आग्नेय चट्टानें हैं उसमें बेसाल्ट की मात्रा पाई जाती है। जो दक्कन का पठार वाला क्षेत्र है वो बेसाल्ट से निर्मित क्षेत्र माना जाता है। ठीक, तो ध्यान रखें, बहिर्वेदन आग्नेय चट्टान विषय शुरू करने से पहले निम्नलिखित में से हमें किस विषय को पढ़ना चाहिए? लावा के बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए, पृथ्वी के आंतरिक भाग के बारे में जानकारी होनी चाहिए। एक और दो यानी ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही जवाब होगा, केवल एक और दो। तो हमें इस, जब भी हम आग्नेय चट्टान के बारे में पढ़ें तो आपको लावा और पृथ्वी के आंतरिक भाग के बारे में पता होना चाहिए। ठीक है, चलिए, और चूंकि आप CTET का एग्जाम दे रहे हैं, यानी आपको बच्चों को पढ़ाने के लिए ध्यान रखें, चूंकि बच्चे सिक्स टू एट्थ क्लास के हैं, तो सिक्स टू एट्थ क्लास के बच्चों को जब आप पढ़ाएंगे चट्टानों के बारे में, तो सबसे पहले आप उन्हें यह भी तो पढ़ाएंगे कि पृथ्वी के आंतरिक हिस्से से किस तरीके से कहाँ पर किस हिस्से में जो गर्म गलित लावा है वह पाया जाता है, किस हिस्से से किस प्रकार की गति की वजह से, क्योंकि अंतर्जात बल का प्रभाव है, अंतर्जात बल के प्रभाव की वजह से कैसे यहाँ पर संपीड़न बल कार्य करता है, कैसे यह लावा बाहर की ओर गिरता है दरारों की वजह से, किन दरारों से बाहर की ओर आकर यह ला, मैग्मा लावा कहलाता है, किन आंतरिक हिस्सों में जाकर यह जो लावा है वह ठंडा होता है, तो उसे हम किस प्रकार की चट्टान कहते हैं। तो सबसे पहले आप बच्चों को लावा के बारे में जानकारी देनी चाहिए, आंतरिक पृथ्वी के आंतरिक हिस्सों के बारे में जानकारी देनी चाहिए, टीचर्स के लिए ध्यान रखना है। ठीक है, तो ऑप्शन इस प्रश्न का सही जवाब होगा केवल एक और दो, और यही इसका सही आंसर भी है। ठीक, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहें, रिवीजन करते रहें। शुक्रिया।